जोर से बोलो जय माता दी, सारे बोलो जय माता दी। आज कितना ज़रूरी दिन है, कल से नवरात्र शुरू हो रहे हैं और आज मैं आपको वो तैयारी कराने वाली हूँ जो साल में दो बार ही होती है। कल से नवरात्र शुरू हो रहे हैं। मैं आपको आज ही घट स्थापना का शुभ मुहूर्त, कलश स्थापना का सही तरीका बताऊंगी। आज आपको माँ के पहले स्वरूप माँ शैलपुत्री की पूजा की विधि बताऊंगी। साथ ही माँ शैलपुत्री के अचूक उपाय भी होंगे। आज आपको नवरात्र का वास्तु भी बताया जाएगा। तो चलिए इस खास दिन की शुरुआत माता रानी का नाम लेकर करते हैं। नवरात्र कल से शुरू हो रहे हैं और अब मैं आपको रोज नवरात्र से जुड़े पांच महा उपाय बताऊंगी। तो चलिए माता रानी का नाम लीजिए और मुझे एक बात बताइए, क्या नौकरी नहीं लग रही है? इंटरव्यू देने जा रहे हैं? नवरात्र में किसी भी दिन सुबह जल्दी उठकर नहाएं, उसके बाद सफ़ेद रंग का सूती आसन बिछाकर ईस्ट की तरफ चेहरा करके मुंह करके उस पर बैठ जाएं। अब अपने सामने येलो कपड़ा बिछाकर उस पर 108 दानों वाली स्फटिक की माला रख दें। फिर इसके बाद इस पर थोड़ा सा केसर, केसर आप घोल लीजिएगा, केसर और इत्र इस पर अच्छे से छिड़क कर आपको उस माला की पूजा करनी है। इसके बाद आपको धूप, दीप और अगरबत्ती दिखाकर जो मंत्र बता रही हूँ उसका 31 टाइम्स उच्चारण करना है और ये लगातार 11 डेज करना है, यानी कि कल से शुरू करेंगे, 11 दिन करेंगे। इसके बाद वो माला सिद्ध हो जाएगी। जब भी किसी इंटरव्यू में जाएं, वो माला बैग में रखें, पहन लें, किसी भी तरीके से अपने आप को टच करा लें, सफलता आपको मिलेगी ही। माला को सिद्ध करने वाला मंत्र है ओम ह्रीं वाग्वादिनी भगवती मम कार्य सिद्धि कुरु कुरु फट स्वाहा। कल से पवित्र नवरात्र शुरू हो रहे हैं और मैं रोज़ आपको एडवांस में अगले दिन की जानकारी दूंगी ताकि आप एक दिन पहले ही तैयार हो जाएं और आपको पता चल जाए कि अगले दिन माँ को कैसे प्रसन्न करना है। तो चलिए सबसे पहले आपको नवरात्र का शुभ मुहूर्त और घट स्थापना के बारे में बता देती हूँ। आइए अब आपको घट स्थापना का शुभ मुहूर्त बता देती हूँ। ये मुहूर्त बहुत ज़रूरी है। पहले नवरात्र के दिन ही घट स्थापना, जिसे कुछ लोग कलश स्थापना भी कहते हैं, उसका समय कल 21 सितंबर को सुबह छह बजकर बारह मिनट से सुबह आठ बजकर नौ मिनट तक रहेगा। यानी कि कलश स्थापना के लिए पूरे एक घंटे छप्पन मिनट का समय मिलेगा। इस बीच आपको घट स्थापना कर लेनी है। शुभ मुहूर्त नोट कर लिया ना? पूजा अगर शुभ मुहूर्त पर हो तो आपको इसका शुभ फल भी जरूर मिलता है। चलिए अब आपको घट स्थापना कैसे करनी है सबसे पहले इसके बारे में बताती हूँ। लेकिन इससे पहले आपको घट स्थापना के लिए क्या-क्या चाहिए वो सामान भी तो नोट कर लीजिए, उसकी लिस्ट बना लीजिए। एक एक करके बता रही हूँ, आराम से नोट कर लीजिए।
सबसे पहले हमें मिट्टी का पात्र चाहिए, जौ चाहिए, शुद्ध साफ की हुई मिट्टी, शुद्ध जल से भरा हुआ सोना, चांदी, तांबा, पीतल, मिट्टी का कलश, मौली यानी कि लाल सूत्र, साबुत सुपारी, कलश में रखने के लिए सिक्के, अशोक या आम के पांच पत्ते, कलश को ढकने के लिए मिट्टी का ढक्कन, साबुत चावल, एक पानी वाला नारियल, लाल कपड़ा, चुनरी, फूल से बनी हुई माला। सामान नोट कर लिया आपने? तो अब चलिए आपको नवरात्र कलश स्थापना की विधि के बारे में बताती हूँ, क्योंकि कल शुभ मुहूर्त है, आपसे कोई गलती नहीं होनी चाहिए। कलश को भगवान गणेश का रूप माना जाता है। हिंदू धर्म में हर पूजा से पहले गणेश जी की पूजा का विधान है, इसीलिए नवरात्र की शुभ पूजा से पहले कलश के रूप में भगवान गणेश को स्थापित किया जाता है। भविष्य पुराण के अनुसार कलश स्थापना के लिए सबसे पहले पूजा स्थल को शुद्ध कर लेना चाहिए। एक लकड़ी का फट्टा लाकर उस पर लाल रंग का कपड़ा बिछाना चाहिए। इस कपड़े पर थोड़ा-थोड़ा चावल रखना चाहिए। चावल रखते हुए सबसे पहले गणेश जी का स्मरण करना चाहिए। एक छोटा सा मिट्टी का पात्र ले लीजिए, जैसे गमला, इसमें जौ बोना चाहिए। इस पात्र पर जल से भरा हुआ कलश स्थापित करना चाहिए। कलश पर रौली से स्वास्तिक या ओम बनाना चाहिए। कलश के मुख पर रक्षा सूत्र बांधना चाहिए। कलश में सुपारी सिक्का डालकर आम या अशोक के पत्ते रखने चाहिए। कलश के मुख को ढक्कन से ढक देना चाहिए। ढक्कन पर चावल भर देना चाहिए। एक नारियल लें, उस पर चुनरी लपेटकर रक्षा सूत्र से बांध लेना चाहिए। इस नारियल को कलश के ढक्कन पर रखते हुए सभी देवताओं का आवाहन करना चाहिए। अंत में दीप जलाकर कलश की पूजा करनी चाहिए। कलश पर फूल और मिठाइयाँ चढ़ानी चाहिए। नवरात्र में माता रानी कल्याण करेंगी। अब आपको आज का दूसरा महा उपाय क्या है ये बताती हूँ। क्या बीमारियां पीछा नहीं छोड़ रही हैं? ऐसे में माँ शैलपुत्री की धूप बाती से पूजा करें। इसके बाद उन्हें अपनी इच्छा अनुसार गाय का घी चढ़ाएं। थोड़ा सा घी प्रसाद के रूप में घर में भी सभी लोगों को दें। अगले दिन ऑफर किया गया घी आपको किसी ज़रूरतमंद को दान कर देना है या किसी मंदिर में चढ़ा दीजिए। धीरे धीरे बीमारी दूर होगी, लेकिन डॉक्टर को ज़रूर दिखाना है। इलाज के साथ उपाय करें। नवरात्र में माँ दुर्गा के नौ रूपों की पूजा होती है। पहला दिन होता है माँ शैलपुत्री का। कल से नवरात्र शुरू है और जैसा मैंने आपसे वादा किया था, मैं एक दिन पहले ही आपको अगले दिन के नवरात्र की तैयारी करवा दूंगी। तो अब मैं आपको माँ शैलपुत्री के वो महामंत्र बताने वाली हूँ जिसके बिना उनकी पूजा अधूरी है। माँ शैलपुत्री का मंत्र नोट कीजिए। मंत्र है ओम ह्रीम श्री शैलपुत्री दुर्गाय नमः। आपको कल कलश स्थापना के बाद इस मंत्र की एक माला का जाप करना है। इस मंत्र के जाप से आपकी हेल्थ में इम्प्रूवमेंट होगी। माँ शैलपुत्री डर को दूर करती हैं।
पहले नवरात्र का मंत्र तो मैंने आपको बता दिया, अब आपको नवरात्र के यंत्र के बारे में बताती हूँ। आपका हर काम सफलता में बदल जाएगा, धन लाभ होगा और घर में सुख समृद्धि शांति बढ़ेगी। इस समय आपकी टीवी स्क्रीन पर जो यंत्र दिख रहा है उसे आपको स्थापित करना है। ठीक से देख लीजिए, फोटो ले लीजिए। आप इस यंत्र को अपने घर के पूजा स्थान में रखें। यंत्र को 9 दिन मंदिर में ही रखे रहने दें। डेली धूप बत्ती से पूजा कीजिए। रोज उस दिन की देवी का बीज मंत्र सामने बैठकर जाप कीजिए, माला कीजिए, जो मैं आपसे एक दिन एडवांस में पहले ही बता देती हूँ। ठीक है, पहले यंत्र कैसे बनाना है ये बताती हूँ। आपको लाल चंदन में केसर पानी मिलाकर इंक बनानी है। इस यंत्र को भोजपत्र पर या वाइट कागज पर इसी इंक से अपनी रिंग फिंगर से बनाना है। कल का बीज मंत्र है ओम देवी शैलपुत्राय स्वाहा। नवरात्र के शो में आगे बढ़ते हैं, लेकिन इससे पहले आपको आज का तीसरा महा उपाय क्या है ये बताती हूँ। क्या कानूनी परेशानियों से छुटकारा नहीं मिल रहा है आपको? ऐसे में कल रात को 8 बजे से 10 बजे के बीच माँ शैलपुत्री की प्रतिमा या चित्र के सामने एक लाल कपड़ा बिछाएं, उसके ऊपर 11 चौमुखी घी का दिया जलाएं। हर दिए में एक एक लौंग डालें, मतलब आपको हर दिए में सिर्फ एक एक लौंग डालनी है। ठीक है, फिर अगले दिन सुबह हर दिए को अपने ऊपर से एक बार क्लॉकवाइज घुमाएं, एंटी क्लॉकवाइज नहीं, घड़ी की दिशा में क्लॉकवाइज घुमाएं। इसके बाद ये सब दिए पानी के पास या पीपल के पेड़ के पास छोड़ दें। प्लीज नदी को खराब ना करें। लेकिन अगर आप सच्चे हैं तभी ये उपाय आपको रिजल्ट देगा। कल से नवरात्र शुरू हो रहे हैं। राशि के अनुसार नवरात्र में किस मंत्र से माँ दुर्गा होंगी प्रसन्न, जिसका जाप करके आपको विशेष लाभ हो सकता है, आइए अब आपको वो बताती हूँ। मेष राशि के लोग माँ दुर्गा की आराधना करें। मंत्र है ओम ह्रीम दुम दुर्गाय नमः। इस मंत्र की 24 माला का जाप करें, मतलब हर दिन 3 माला, और हर दिन दुर्गा चालीसा का पाठ हो सके तो जरूर करें। वृषभ राशि के लोग माँ काली की पूजा करें। मंत्र है क्रीम ह्रीम क्लीम। इस मंत्र का जाप करें 24 माला का। हर दिन श्री कालिका सहस्त्र नाम का पाठ करें। मिथुन राशि के लोग माँ तारा की पूजा करें। मंत्र है ओम ह्रीम त्री हूँ फट, ये मंत्र है। इसकी 24 माला का जाप करें और हर दिन श्री तारा कवच का पाठ करें। कर्क राशि वाले लोग माँ कमला की पूजा करें। मंत्र है नमः कमल वास्याने स्वाहा। इसकी 13 माला का जाप करें और हर दिन श्री सूक्त का पाठ करें। सिंह राशि वाले लोग माँ त्रिपुर भैरवी की पूजा करें। मंत्र है एंग क्लींग सौ सौ क्लींग। इस मंत्र का जाप करें। 24 माला का जाप करना है और हर दिन भैरवी त्रैलोकाय विजय कवच का पाठ करें।
कन्या राशि की अगर बात करें तो माँ मातंगी की पूजा करें। मंत्र है ओम ह्रीम क्लीम हूँ मातंगे फट स्वाहा। आपको कितनी बार जाप करना है? आपको टोटल नवरात्र में तेरह माला का जाप करना है। हर दिन मातंगी सहस्त्र नाम का पाठ करें। आज मैंने आपको छह राशियों के बारे में बताया है, कल बाकी की छह राशियों के बारे में बताऊंगी। शो देखते रहिएगा। अभी आगे बढ़ते हैं। आइए अब आपको माँ शैलपुत्री के विशेष रंग के बारे में बताती हूँ। माँ शैलपुत्री का विशेष रंग है लाल। लाल रंग को आप अपनी लाइफ में शामिल करें, आप भी पा सकते हैं बहुत सारे बेनिफिट्स। रेड कलर ज़्यादा पहनने से ब्लड से जुड़े हेल्थ इश्यूज में बेनिफिट रहता है। ये एनर्जी और कंफर्ट देता है, मेंटल स्ट्रेंथ और कॉन्फिडेंस भी बढ़ाता है। लाल रंग से बेनिफिट्स होते हैं जैसे आपको बताती हूँ। रेड कलर को कोई भी चीज़ में खाएं, जैसे चुकंदर, अनार, गाजर, इस तरह से आप खा सकते हैं, इनका जूस पी सकते हैं। रेड कलर के कपड़े या फिर बेड पर रेड कलर का कवर बिछाएं। लगातार बेनिफिट के लिए मोबाइल पर रेड कलर का कवर चढ़ा सकते हैं। माँ शैलपुत्री का पसंदीदा कलर लाल है। अब मैं आपको बताती हूँ अपने घर को कैसे लाल रंग की मदद से वास्तु दोष से मुक्त कर सकते हैं। साउथ फेसिंग स्ट्रक्चर को रेड कलर से पेंट करा दें। रेड कलर का कोई एलिमेंट, कोई कैंडल्स यूज करें। ऐसा करने पे आपका यश, आपका फेम बढ़ेगा। लिविंग रूम की साउथ वॉल पर रेड कलर का पेंट करा दीजिए, रेड पेंटिंग लगा लीजिए, रेड कुशन्स रख दीजिए, रेड कलर का कोई शोपीस लगा लीजिए। डाइनिंग एरिया में कहीं भी थोड़ा सा रेड कलर ऐड कर दीजिए, इससे डाइजेस्टिव पावर बढ़ती है। बेडरूम में डीप रेड को अवॉइड कर कर रोज़ रेड या पिंक कलर की कोई भी चीज़ यूज़ करें, जैसे कर्टन्स, बेड कवर्स, कुशन्स, आप कोई सुंदर सा फ्लावर पॉट, फ्लावर्स, ये सब भी यूज़ कर सकते हैं। बाथरूम में भी लाइट रेड की आप कोई चीज़ यूज़ कर सकते हैं। नवरात्र का एक और महा उपाय जान लेते हैं। शो में आगे बढ़ें उससे पहले नवरात्र का चौथा महा उपाय जान लीजिए। धन लाभ नहीं हो रहा है, एक नारियल लें, उस पर काला धागा लपेट कर शाम को पूजा स्थान पर रख दें। रात को नारियल को धागे समेत जला दें। ये उपाय तीन, सात या नौ दिन लगातार करना है। एक फिक्स टाइम पर करें। जो भी आप टाइम सिलेक्ट करें उसी टाइम पर करें। घर में आपको अपने आप फाइनेंशियल गेन्स दिखने लगेंगे, कोई ना कोई पैसे आने के रास्ते खुल जाएंगे।
देखिए, नवरात्र के दिन बहुत ही स्पेशल होते हैं। इस समय ऊर्जा बहुत स्पेशल होती है। आपको नौ दिन मैं बताऊंगी माँ दुर्गा से जुड़ी हुई छोटी छोटी चीज़ें जो आपने करनी है, ये आपका जीवन बदल देंगी और लक को एकदम इन्हेंस करेंगी। तो सबसे पहले मेष राशि की बात। मेष राशि के लोग सुबह दुर्गा माँ के भजन सुनिएगा आप। लक आपका साथ दे रहा है कल के दिन सेवेंटी परसेंट। वृषभ राशि के लोग माँ दुर्गा को प्रणाम कर कर ही काम पर जाएं। लक आपको सपोर्ट कर रहा है कल सेवेंटी टू परसेंट। मिथुन राशि के लोग घर में माँ दुर्गा की फोटो लगाइए, किस्मत साथ दे रही है आपका सिक्सटी फाइव परसेंट। कर्क राशि के लोग माँ दुर्गा की पूजा जरूर कीजिए, भाग्य साथ दे रहा है आपका सेवेंटी परसेंट। सिंह राशि वाले लोग घर वालों के साथ मंदिर जाइए, भाग्य साथ दे रहा है आपका सेवेंटी वन परसेंट। कन्या राशि के लोग घर के मंदिर में फूल रखिए, लक आपको सपोर्ट कर रहा है सेवेंटी एट परसेंट। तुला राशि के लोग माँ दुर्गा का जाप करें, किस्मत साथ दे रही है आपका सेवेंटी फाइव परसेंट। वृश्चिक राशि के लोग माँ दुर्गा को खीर का भोग लगाएं, भाग्य साथ दे रहा है आपका फिफ्टी थ्री परसेंट। धनु राशि के लोग दुर्गा सप्तशती का पाठ जरूर करें, किस्मत साथ दे रही है आपका फोर्टी एट परसेंट। मकर राशि के लोग माँ दुर्गा की आरती करें, लक आपको सपोर्ट कर रहा है कल फिफ्टी फाइव परसेंट। कुंभ राशि के लोग दुर्गा चालीसा का पाठ कीजिए आप, भाग्य साथ दे रहा है आपका फोर्टी नाइन परसेंट। और मीन राशि के लोग माँ दुर्गा के नामों को याद कीजिए, आपका भाग्य आपका साथ दे रहा है कल सिक्सटी सिक्स परसेंट। अब मैं आपको बताती हूँ कि आपको माँ शैलपुत्री से कैसे मिलेगी कृपा। माँ शैलपुत्री का रूलिंग प्लैनेट है मर्करी, यानी कि बुध, और जिनका मर्करी वीक है, कमजोर है, उन्हें नवरात्र के पहले दिन इसे स्ट्रॉन्ग करने के उपाय बता रही हूँ। अगर आपका बुध ग्रह वीक है तो आपको क्या नुकसान होता है, आपको पहले ये जानना जरूरी है। मैं बताती हूँ। बुध वीक होगा तो खाने की तरफ बहुत ज़्यादा अट्रैक्शन होगा, बहुत मेहनत करने पर भी इनकम ज़्यादा नहीं हो पाएगी, मान सम्मान में हानि होगी, बार बार बीमार होते रहेंगे, बीमारियां जैसे ब्लड डिसऑर्डर, आई प्रॉब्लम, दांत, नर्व्स की प्रॉब्लम, ये संभावना बनी रहेगी। तो आपको नवरात्र के पहले दिन क्या उपाय करने हैं जिससे आपका बुध ग्रह मजबूत बने, आइए इसके बारे में जान लेते हैं। फिटकरी से दांत साफ करें, चिड़ियाओं को अनाज खिलाएं, अस्थमा की दवाई किसी हॉस्पिटल में दान करें, गले में सिल्वर चेन पहनें, बंदरों को गुड़ खिलाएं। कल से शुरू करके 43 डेज तक माथे पर केसर का तिलक लगाएं। चलिए एस्ट्रो स्पेशल का वक्त हो गया है, वो खास जानकारी जो आपके बहुत काम आएगी।
माँ शैलपुत्री की फोटो घर में नॉर्थ डायरेक्शन में हरी टेप से लगाने से आपका बुध ग्रह मजबूत हो जाएगा। जो बच्चे पढ़ाई में अच्छे से याद नहीं कर पाते, जिन लोगों के पास पैसे आने की अपॉर्चुनिटीज नहीं बनती, जिन्हें अपनी बातचीत से फायदे की बजाय नुकसान होता है, उन्हें ये उपाय जरूर कर लेना चाहिए। फेसबुक पर पलक गुप्ता पढ़ाई में ध्यान केंद्रित करने का उपाय जानना चाहती हैं। पलक, मैंने इसी समय आपको बताया कि आपको क्या करना है। माँ शाल, माँ शैलपुत्री बुध की देवी हैं, बुध को रिप्रेजेंट करती हैं। इनकी फोटो को अपने स्टडी टेबल पर ग्रीन टेप से लगा दीजिए, आपको फर्क खुद दिख जाएगा। शो के आखिर में नवरात्र का आज का पांचवा महा उपाय बता देती हूँ। हर शुभ काम में परेशानियां हैं, आप अविघ्नाय नमः, अविघ्नाय नमः इस मंत्र का रोज एक माला का जाप किया करें। धीरे धीरे आपकी सारी परेशानियां दूर हो जाएंगी। कम से कम नवरात्र तक तो जरूर जारी रखें। आज के लिए इतना ही। कल होगा नवरात्र का पहला दिन। मैं आपको पहले दिन के अचूक उपाय बताने के साथ साथ माँ के दूसरे स्वरूप माँ ब्रह्मचरणी के बारे में सारी जानकारी दूंगी। माँ की कृपा आपको जरूर मिलेगी। अभी चलती हूँ। जय माता दी।